हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस सैनिक समाचार चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे सभी पूर्व सैनिकों के लिए, पेंशनर्स के लिए और केंद्रीय कर्मचारियों के लिए एक बड़ी खबर है, जहां पे दोस्तों पीसीडीए सर्कुलर का जो है मई की पेंशन में जो है, और मई की पेंशन से पहले कह सकते हैं दोस्तों कि PCDA सर्कुलर 568 का एरियर मिला है दोस्तों। और कई लोगों को दोस्तों जो है मैसेज आ रहे हैं जिसमें कि जो है एरियर का जो मैसेज आ चुका है उनको, और साथ ही साथ दोस्तों उनका स्पर्श में पेंशन स्लिप भी जारी कर दिया। दोस्तों आप एक बार ज़रूर देखें। और सबसे बड़ी चीज़ है दोस्तों कि जो एरियर मिला है वो थोड़ा कम मिला है, उस हिसाब से दोस्तों आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा। नेक्स्ट अपडेट की बात करते हैं दोस्तों, जहाँ पे एक नया और सरकार कोर्ट का बड़ा फैसला है कि इन अगर किसी केस की वजह से जो है आपका पेमेंट डिले होता है तो उस केस में दोस्तों एक नया बेनिफिट मिलने वाला है पूर्व सैनिकों को या सरकारी कर्मचारियों को, जिसमें कि उनको जो भी इंटरवल है उसमें उसका उनको आठ परसेंट ब्याज के साथ उनको जो है उसका बेनिफिट मिलेगा। और नेक्स्ट अपडेट जिसमें बात करेंगे वो है बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट, जहाँ पे जो सैनिकों की जो पेंशन है उसमें कोई भी कटौती नहीं होगी, सैनिकों को जो है पूरा का पूरा पेंशन का भुगतान किया जाएगा। और दोस्तों ये जो है सुप्रीम कोर्ट का एक ऑर्डर है जिसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं आज के इन सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। दोस्तों अगर चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों पूर्व सैनिकों के लिए बड़ी खबर है, जहां पे 568 का एरियर का भुगतान होना शुरू हो गया है। कई लोगों को दोस्तों जो है ये एरियर पचास हज़ार तक आया हुआ है, कई लोगों को साठ हज़ार आया है, कई लोगों को चालीस हज़ार आया है। तो दोस्तों ये लेंथ ऑफ सर्विस पे डिपेंड करता है, जितनी लेंथ ऑफ सर्विस है उसके बेस पे जो है आपके एरियर का भुगतान हुआ है। तो उस केस में दोस्तों जो पीसीडीए का जो रूल है, अगर आपको लगता है कम है तो आप रिकॉर्ड ऑफिस या सीपी ग्राम में आप ग्रीवेंस डाल के पता कर सकते हैं कि एग्जैक्टली आपकी कैलकुलेशन क्या है, किस बेसिस पे आपको मिला है। अगर आपको लगता है। अदरवाइज़ दोस्तों जो जिनकी सैलरी 20 या 25 साल तक है उनको जो है लगभग जो है पचास हज़ार तक का, चालीस हज़ार तक का जो है एरियर मिला है और उनके अकाउंट में क्रेडिट भी हुआ है। साथ ही साथ दोस्तों आपकी इसके साथ साथ पेंशन स्लिप भी जारी होती है, तो आप उस पेंशन स्लिप से भी कंफर्म कर सकते हो कि आपका क्या स्टेटस है, कितना आपको जो है इसमें मिलना चाहिए था और कितना आपको मिला है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट अपडेट की, और ये है दोस्तों ECHS के लिए जो नई एसओपी है, और लगभग लगभग 50 नए नियम जो है, और नए नियम कह सकते हैं कि नई एसओपी में पॉइंट्स हैं, जिसमें कि कई जो है हॉस्पिटल जो पहले इम्पैनल थे उनको इम्पैनल नहीं है, कई जगह पे अब आपका रेफरल से काम नहीं चल पाएगा। तो इस साल के लिए 2024 के लिए ECHS की नई गाइडलाइंस आ चुकी है। जो भी ECHS members हैं, जिसमें कि आपका अगर जो लोग नया ECHS में जो है ज्वाइन करना चाहते हैं, उसमें क्या क्या बेनिफिट्स है। तीस हज़ार वाला जो वन टाइम पेमेंट जो है ओ के लिए, जे के लिए, फिर सिक्सटी सेवन थाउजेंड फिर ऑफिसर्स के लिए। वही है दोस्तों, जनरल वार्ड, सेमी प्राइवेट और प्राइवेट वार्ड का डिफरेंस है। उसके हिसाब से अगर आप, अगर अभी इसमें यह भी है कि अगर ओ भी ऑफिसर्स वाली फैसिलिटी लेना चाहते हैं तो जो भी गैप है तीस हज़ार और एक लाख बीस हज़ार में नब्बे हज़ार का, वो फुलफ़िल करके उनको भी वो फैसिलिटी मिल सकती है। सिर्फ और सिर्फ आपका जो है रैंक वाइज जो आपको इसमें बाध्यता नहीं करना पड़ेगा। आप इसमें अगर आप एक्स्ट्रा अमाउंट देते हैं तो आपको भी प्राइवेट वार्ड और वो सारी फैसिलिटी मिल सकती है। तो ECHS ने दोस्तों नई अपनी एसओपी जारी कर दी गई है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट अपडेट की, और बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है जहाँ पे एंट्री लेवल पे का एरियर का भुगतान होना शुरू हो गया और पेंशनर्स के खाते में मई की पेंशन में जो है एंट्री लेवल पे का एरियर हुआ। दोस्तों एंट्री लेवल पे का टेबल आप ज़रूर देख सकते हैं और एंट्री लेवल पे का जो एलिजिबिलिटी है वो जानना ज़रूरी है। दोस्तों इन दोनों के बेसिस पे ही जो है आपको एंट्री लेवल पे का एरियर मिलता है। कई जो पेंशनर्स हैं उन्होंने जो है सीपी ग्राम के थ्रू जो है इस पर केस डाला था और उनको जो है इसका बेनिफिट मिला। तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। कई लोगों के रिजेक्ट भी हो रहे हैं और रिजेक्ट होने का रीज़न ये है कि अगर प्रॉपर एलिजिबिलिटी नहीं पता आपको तो उस केस में जो है केसेस रिजेक्ट भी हो रहे हैं। तो दोस्तों एक बार अप्लाई करने से पहले ऐसा नहीं कि आप सीपी ग्राम में डायरेक्ट अप्लाई कर दें, पहले आप इसके बारे में तहकीकात करें, क्योंकि अगर आप प्रॉपर एलिजिबल हैं फिर तो आपका एरियर आने से कोई नहीं रोक सकता। अगर एलिजिबिलिटी में कोई दिक्कत है तो दोस्तों दिक्कत आ सकती है। दोस्तों ये थे आज के इंपॉर्टेंट अपडेट सभी पूर्व सैनिकों के लिए, केंद्रीय कर्मचारियों के लिए और पेंशनर्स के लिए। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.